Hello guys welcome back to our channel Civil Maze आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है पार्ट टू में। जैसा कि मैंने आपको वादा किया था कि आपके लिए जो मैंने अपनी Watertank की सप्लाई के अंदर जो हमने प्लम्बिंग का वर्क किया है, उसके अंदर हमने अपनी क्या engineering दिखाई है तो उसके लिए मैं फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आप आए, वीडियो को देखा। फ्रेंड्स, जो हमने यहाँ पे कनेक्टिविटी दी है, जैसा आप देख रहे हैं, ये दोनों साइड जो हमारे पास हैं, ये हमारे हैं टैंक निपल जो कि बत्तीस एम mm में है। आफ्टर that हमने प्रोवाइड किया है यहाँ पे बत्तीस एम mm का C P V C pipe cut करके एक हमने कटिंग यहाँ ली है, एक कटिंग हमने यहाँ ली है। उसके बाद हमने यूनियन दिया है, यूनियन भी हमारा थर्टी टू एम एम का है, सवा इंची बोलते हैं गाइज थर्टी टू एम एम को। यहाँ पे अगेन हमने एक यूनियन दिया है एंड यूनियन देने के बाद अगेन हमने बत्तीस एम एम का C P V C pipe connect करके यहाँ पे बॉल वॉल्व दिया है, जो कि ओपन एंड क्लोज करने के काम आता है। यहाँ पे देखिए इसका यहाँ पे ओपन लिखा हुआ है और एक साइड यहाँ पे क्लोज लिखा हुआ है। एंड आफ्टर that उसको हमने कनेक्ट करके यहाँ पे टी जंक्शन दिया है एंड टी जंक्शन के बाद एक एल्बो दी है, अगेन बॉल वॉल दिया है and again one of the union हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। सो गाइज अब मैं आपको इसमें बताता हूँ कि जो हमारा engineering प्रोस्पेक्टिव व्यू है उसमें हमने क्या किया है। अगर इन फ्यूचर जैसे हमारे पास ये टू वाटर टैंक्स हैं, हमने इसके अंदर सप्लाई का पानी लिया है एंड हमारे पास एक कनेक्टिविटी है समरसीबल की, हमने दोनों में यहाँ से दोनों पानी भर लिया, कनेक्ट कर लिया। अब हमें करना क्या है कि हमारी दोनों Tanki फुल हो गई हैं, इन फ्यूचर हमें ये Tanki यहाँ से हटानी है तो हम पहले यूनियन खोलेंगे, यहाँ पे एक एंड कैप लगाएंगे और हमारा जो बॉल वॉल्व है उसको हम क्लोज़ कर देंगे, तो हमारे पास सिर्फ सिंगल Tanki रह गई है। इन फ्यूचर दूसरा पॉइंट हमारे पास है, इन फ्यूचर हमें Tanki साफ़ करनी है तो हम अपना यूनियन खोलेंगे, Tanki को साइड करेंगे, साफ़ कर देंगे। अगेन हम यहाँ से अपना यूनियन खोलेंगे और Tanki को साफ़ कर देंगे। सारी यहाँ की जो बीच की पाइपलाइन है इसको हम अप उठा लेंगे और दोनों Tanki साफ़ कर लेंगे। इसका सिर्फ यही फ़ायदा है गाइस कि जो भी आप देखते हैं जब हम Tanki क्लीन करते हैं, हमारे पाइपलाइंस के अंदर कि कूड़ा करकट इतना फंस जाता है कि जो हमारे टैप के अंदर है वाटर प्रेशर नहीं आ पाता। इसका सिर्फ एक यही पर्पज़ हमने लिया है। एंड दूसरा पॉइंट जो यहाँ पे हमारा बाथरूम का जो हमारे पास सप्लाई थी उसके अंदर हमने गाइस यही किया है कि जब भी हमें यहाँ की Tanki साफ़ करनी होगी हम यूनियन को ओपन करेंगे और यूनियन ओपन करने से पहले हम इसको क्लोज़ कर देंगे। दोनों को क्लोज़ किया, यूनियन ओपन किए, Tanki साइड की और हमने दोनों वाल्व ओपन कर लिए। और दोनों वाल्व ओपन करने के बाद जितना भी इसके अंदर पानी है वो सारा बाहर हम अपने सप्लाई नीचे हमने यहाँ डाल दिया, नीचे से हमारे छत पे चला गया, छत से रेन, रेन वाटर पाइप में चला गया और हमारी Tanki साफ हो, साफ़ हो गई। और with the help of union जो नीचे मिट्टी जाती है कोई भी डस्ट पार्टिकल्स हो गया एंड पानी के साथ कई सारी इम्प्योरिटीज़ आती हैं, जैसे बालू बालू सैंड कई बार आ जाती है सप्लाई के पानी में। और अगर कोई लकड़ी का टुकड़ा अगर हमारे पास Tanki के अंदर पहले से ही है या प्लास्टिक का ऊपर से कुछ गिर गया है, वो हमारे टैप के अंदर सप्लाई में अंदर नहीं जाएगा। इस सप्लाई से होता हुआ हमारे पास ना बाथरूम में आएगा, ना किचन में आएगा, जिससे अगर वहाँ पे चला जाता है तो हमें बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। हमारे जो टैप के अंदर सप्लाई है वो कम हो जाती है। सो, उसको हमको वो प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े, इसीलिए हमने ये यूनियन का यूज़ किया है। यहाँ पर दोनों साइड हमने यहाँ पे भी यूनियन लिया है। अब गाइस वन मोर पॉइंट, जब हमारा पानी नीचे से ऊपर आता है तब हमें 20 एम mm का जो पाइप होता है हमारा सी पी वी सी का, वो इनफ होता है मेन सप्लाई को ट्रांसफ़र करने के लिए। With the help of motor we supplied our main supply water from ground floor to second floor with by 20 M M pipe. और ये हमारा पाइप यहाँ से जाते हुए और ये Tanki के अंदर चला गया। एंड सेकंड थिंग गाइज कि जो हमें हमारा आउटलेट होता है, आउटलेट होगा जो हमारा हमें बाथरूम किचन के अंदर सप्लाई होगी, उसको जो हम Tanki से आउटलेट करेंगे वो हमारा बत्तीस एम एम का होगा, बत्तीस एम एम का होगा, बत्तीस एम एम का होगा, जिससे एक प्रेशर के थ्रू पानी सप्लाई होता है Tanki से हमारे फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर में। अब हमने ये बत्तीस एम एम का पाइप पूरे एंड तक दिया है, नीचे भी हमने फर्स्ट फ्लोर तक इसको बत्तीस एम एम दिया है, उसके बाद हमने इसको बीस एम एम कर दिया है, क्योंकि काफ़ी सारी जो हमारी अच्छे से जो प्रेशर बनेगा वो अच्छे से क्रिएट हो जाएगा। और जैसे कि ये किचन का पाइप है हमारा, किचन का पाइप भी हमने यही से ही दिया है, बत्तीस एम एम हम ले जाते हुए यहाँ पे हमने सॉकेट लिया है, रोडेसर सॉकेट, जिसको बत्तीस एम एम को हम कन्वर्ट कर रहे हैं ट्वेंटी एम एम से, एंड हमने यहाँ से नीचे प्रोवाइड कर दिया है और ये पाइप हमारा किचन के लिए हो गया। अब यहाँ पे हमने बत्तीस एम एम का ओवरफ्लो पाइप लिया है, जैसा कि आप इस पे देख रहे हैं, ये ओवरफ्लो पाइप है, बत्तीस एम एम का ये ओवरफ्लो पाइप है। अगर हमारी Tanki ओवरफ्लो हो जाती है तो पाइप यहाँ से हमने कनेक्ट करके यहाँ पे छोड़ दिया है और यहाँ से पा-, पानी आउटसाइड चला जाएगा। अगेन इस Tanki के लिए हमारे पास यहाँ ओवरफ्लो पाइप है। पानी की Tanki कभी भी ओवरफ्लो होती है, यहाँ से नीचे चली जाएगी और पानी यहाँ चला जाएगा। इतना फास्ट मैंने सिर्फ इसीलिए ही बताया है क्योंकि वीडियो की लेंथ काफ़ी की लेंथ कम रखने के लिए मैंने ये जो पॉइंट है काफ़ी फास्टली आपको बताया है। आप पॉज कर सकते हैं, वीडियो फॉरवर्ड कर सकते हैं, पीछे भी बैक साइड भी लेके जा सकते हैं वीडियो को। ज़रूर देखें गाइज, ये जो हमने आपको engineering points अपना बताया है फ्यूचर पर्पज़ के लिए, सबको बताएं, वाह वाही बटोरें। Thank you guys.